Hello, good evening to everyone. कैसे हो आप सभी? मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं सभी प्यारे बच्चों का Gs Planet के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हमारा Biology के अंदर सेल का पार्ट नंबर फोर्थ होने वाला है और आज दोस्तों हम वो बेसिक चीज पढ़ेंगे जिसका हमें आगे भी पता होना चाहिए, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन की बात होने वाली है आज। बोले तो कोशिका झिल्ली, जिसका नाम सभी स्टूडेंट ने सुना होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स लाइव जुड़ चुके हैं, इस प्यारे से सेशन को शेयर करके अपने हर एक कुछ दोस्त तक पहुंचा दीजिएगा जिसको तमन्ना है कहीं ये टॉपिक पढ़ने की, ठीक है, तो उस तक हर एक बच्चे तक पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो हम आपका बिल्कुल भी समय वेस्ट नहीं करेंगे। फर्स्ट क्लास के अंदर हमने बेसिक जान लिया था, सेकंड क्लास के अंदर हम दोस्तों हमने जैसे डिस्कवरी ऑफ सेल्स के बाद प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में डिफरेंस डालना, एंड थर्ड क्लास में हमने एनिमल और प्लांट सेल क्या होती है उसके बारे में जाना। अब दोस्तों हम बात कर रहे हैं किसकी, सेल मेम्ब्रेन की, कोशिका झिल्ली की। तो सबसे पहले एक पॉइंट आता है कि कोशिका झिल्ली, ठीक है, कोशिका झिल्ली ये शब्द किसने दिया था पूरी दुनिया में, सबसे पहले वर्ड किसने दिया था? तो दो वैज्ञानिक थे, एक तो था नागेली और एक कौन था, क्रेमार। कौन थे? नागेली एंड क्रेमार, दो वैज्ञानिक थे। उन्होंने सबसे पहले क्या सेल मेम्ब्रेन शब्द दिया था, ठीक है। जैसे आपका उपनाम होता है, जैसे किसी इंसान को जैसे नाम रवि है, अब उस रवि नाम है लेकिन वो शकल से काला है, तो थारा घर में उन्हें कालू ना कह दो कि ऐसे ही कोई सफेद दिखाई देता है, मतलब थोड़ा सा गोरा, तो उसको तुम धोला नहीं कह देते, धोला, कालिया, पीलिया, मोटा, पतला, ऐसे उपनाम होते नहीं होते। ऐसे ही इसका एक सरनेम होता है। सेल मेम्ब्रेन के अलावा हम इसको प्लाज्मोलेमा के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? प्लाज्मालेमा के नाम से। तो इसका सरनेम बोले तो उपनाम। अरे इंग्लिश मीडियम वालों टेंशन ना लो, दोनों लैंग्वेज में हम लोग लेके चल रहे। तो प्लाज्मा सेल मेम्ब्रेन जो शब्द दिए थे वो नागेली व क्रेमार थी। अब एक क्वेश्चन आता है कि सर ये जो प्लाज्मा लेमा शब्द किसने दिया था, तो वो कौन था? तो जैसे <laughs> वही क्वेश्चन वही चीज दिमाग में आ गई कि सबसे पहले था ना कालियो कौन कहो तो धोलियो कौन कहो तो थारा घर में जो भी है, तो ऐसे सबसे पहले आपको किसने कहा था? तो ऐसे ही पूरी दुनिया में सबसे पहले प्लाज्मा लेमा शब्द या जो ये नाम दिया था ये प्लेवर ने दिया था। प्लोवर भी बोल देते हैं या प्लेवर भी बोल देते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है।
अब जब हम सेल मेम्ब्रेन पढ़ेंगे तो इसके मॉडल पढ़ेंगे, ठीक है, मॉडल जो पढ़ेंगे, जो भाई जो सबसे पहले हम पढ़ेंगे sandwich model, unit membrane model, fluid mosaic model, ये तीन मॉडल के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। तो उनकी जानकारी प्राप्त करने से पहले हमें एक चीज की नॉलेज होनी चाहिए कि दोस्तों ये जो सेल मेम्ब्रेन है ना, ये सेल मेम्ब्रेन कैसी होती है, लिविंग होती है या नॉन लिविंग। तो सबसे पहला डाउट आप लोगों का दोस्तों मैं दूर कर देना चाहूं कि जो ये सेल मेम्ब्रेन होगी ये एक लिविंग मेम्ब्रेन होती है और थिन लेयर होगी। तो मैं लिखना चाहूं सबसे पहला पॉइंट कि ये लिविंग मेम्ब्रेन, हिंदी वालों तुम्हारे लिए लिख देता हूं जीवित झिल्ली, ठीक है। उसके अलावा थिन लेयर भाई पतली परत होती है, पतली झिल्ली, ठीक है, बिल्कुल। तो मैंने कहा ये एक थिन लेयर होगी, उसके साथ साथ लिविंग मेम्ब्रेन होगी और इसके अंदर इलास्टिसिटी, इसके अलावा सेलेक्टिव परमिएबल होती है। भाई इलास्टिसिटी का गुण तो पाया जाएगा, उसके साथ साथ ये सेलेक्टिव परमिएबल बोले तो जो आपके चयनात्मक परमिएबल, मतलब एक मतलब सेलेक्टिव मटेरियल को ट्रांसफर करने का है ये काम होता है इसका। तो इसके अंदर प्रत्यास्थता का गुण पाया जाता है, इलास्टिसिटी, उसके अलावा सेलेक्टिव परमिएबल, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी होती है किसी सेल मेम्ब्रेन की। अब सेल मेम्ब्रेन की ये प्रॉपर्टी हमने बता दी, अब हम बात करेंगे इसकी संरचना की, स्ट्रक्चर की, ठीक है। तो इसकी स्ट्रक्चर की दोस्तों हम लोग बात करना चाहें तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होगी। मैंने कहा कि इसके लिए हमें तीन मॉडल पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। इसके लिए दोस्तों हमें तीन मॉडल पढ़ने पड़ेंगे। सबसे पहला जो हमारा मॉडल स्टार्ट होता है फॉर सेल, सेल के रिगार्डिंग हमारा सबसे पहला जो मॉडल जिसकी हम लोगों को नॉलेज होनी चाहिए, जिसका नाम क्या है दोस्तों, सैंडविच मॉडल। तो सैंडविच मॉडल या उसको हम ट्राई ट्राईलेमल मॉडल के नाम से जानते हैं। उसको पढ़ने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं, ये बेसिक चीज क्लियर कर लो आप लोग, ठीक है। ये बेसिक चीज क्लियर कर लोगे तो आगे पढ़ने में हमें काफी हेल्प मिलेगी। जैसे सेल मेम्ब्रेन के बारे में जानना कि इसको प्लाज्मोलेमा कहते हैं, शब्द इसने दिया ये, और ये शब्द सबसे पहले इन्होंने दिया है कि लिविंग मेम्ब्रेन होती है, उसके साथ साथ थिन लेयर होती है, इलास्टिसिटी और सिलेक्टिव परमेबल का गुण पाया जाता है। अब बात करना चाहिए इसके आगे हम थोड़ा सा आगे, मैंने कहा कि ये देखो कुछ स्ट्रक्चर बनाई है मैंने सैंडविच मॉडल की तरह, इसको हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो मैं नाम लिख देता हूं, तो थोड़ा सा नीचे कर देते हैं, बिल्कुल सही डायरेक्शन। तो जो अब हम पढ़ने जा रहे हैं, फर्स्ट जो स्ट्रक्चर का सबसे पहला पार्ट है वो क्या है दोस्तों, सैंडविच मॉडल या ट्राइलेमिनल मॉडल भी बोल सकते हो इसको आप, त्रिस्तरीय मॉडल के नाम से भी जानते हैं। ट्राइलेमिलर का मतलब क्या होगा, थ्री लेयर, ठीक है, तीन स्तर का बोल सकते हो। त्रिस्तरीय का मतलब, अरे का-, काफी बच्चे नहीं समझेंगे, मैं नॉर्मली लिख देता हूँ, मुझे पता है ये देश की इंटेलिजेंट जनता है, इसको समझाने के लिए कुछ तीन स्तर अब अच्छे से समझ गए। दोस्तों यहाँ पर ये क्या बना दिया आप लोगों के सामने, देखो फर्स्ट टाइम जो सैंडविच मॉडल दिया गया था, ठीक है, जो सैंडविच मॉडल दिया गया था वो सैंडविच मॉडल देने वाले जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर बनाई थी। मैंने पहले बना दी, आप लोगों का समय वेस्ट ना हो, मैं पहले बना के रख दी ताकि आप लोगों को समझने के लिए हमें टाइम मिल जाए। तो ये जो त्रिस्तरीय मॉडल था, इसकी अगर हम बात करना चाहें तो इसके सबसे पहले पॉइंट को अगर हम क्लियर करें कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो विड्थ होती है वो कितनी होती है। अगर इस विड्थ की अगर हम बात करें तो ये होती है बेटा कितनी, 35 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और अगर हम बात करना चाहें इसकी शीर्ष से लेकर, ये देखो ये कहाँ से कहाँ तक की, मैं आपको बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिख देता हूँ, ये यहाँ थोड़ा सा इसका क्लियर करके दोबारा बना देता हूँ। ये जो विड्थ है ना, अरे भाई वापिस चल, ये जो विड्थ है ना ये यहाँ से लेके यहाँ तक की है, हेड को कवर नहीं किया, ये हेड से नीचे की है। अगर हम लोग हेड को कवर करते हैं, पूरा कवर करते हैं तो कितनी आती है दोस्तों, तो ये आती है आपकी यहाँ से लेकर यहाँ तक की, ये आती है 75 एंगस्ट्रॉम। अब इसके अंदर दो ध्रुव होते हैं, दो ध्रुव होते हैं, एक तो वाटर लविंग होते हैं और एक वाटर से दूर भगने वाले होते हैं। एक तो जल से प्यार करने वाले जन, जल स्नेही बोलते हैं, और एक होता है जल विरागी, ठीक है। तो जो ध्रुवीय होता है, पोलर वाला जो रीजन होता है, ठीक है, जो पोलर वाला जो रीजन होता है वो क्या होता है, जल स्नेही होता है। तो अगर मैं लिखना चाहूं ध्रुवीय जल स्नेही हेड, भाई ध्रुवीय जल स्नेही हेड, हेड जो होता है ना इनका, ये वाला जो हिस्सा होता है हेड, सर वाला, ये सर क्या होता है, पानी से प्यार करता है, पानी की तरफ चिपकता है। लेकिन अगर मैं नीचे वाले हिस्से की अगर मैं बात करना चाहूं, ये टैल की अगर हम लोग बात करें तो टैल क्या होती है, अध्रुवीय, मैं लिख सकता हूं नॉन पोलर। तो मैं इन टैल की अगर मैं बात करना चाहूं नॉन पोलर, ध्रुवीय का मतलब पोलर। देखो मैं दोनों स्टूडेंट्स को कवर करने चल रहा हूं, मैं हिंदी मीडियम वालों को भी इंग्लिश मीडियम के वालों के साथ, किसी के साथ कोई भेदभाव करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर दिया करो, आपके डाउट सेशन दूर कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो नॉन पोलर, यहां मैंने लिखा तीन स्तरीय ध्रुवीय जल स्नेही या नॉन पोलर, जो ध्रुवीय जल स्नेही की जगह जल विरागी हम लिखेंगे, जल से दूर भागने वाले, ठीक है। तो जल विरागी, और ये कौन होते हैं बेटा? ये होती है टैल, बोले तो पूंछ, पूंछ वाला सेक्शन। आप लोगों में ज्यादा आपको बोर्ड दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, मेरा चेहरा दिखे ना दिखे, बोर्ड आपको क्लियरली दिख जाना चाहिए ताकि आप लोगों का कोई डाउट दूर ना रहे, ठीक है। अब ये जो लेयर है, यहाँ पर ये लेयर हुई या फिर ये लेयर हुई, ये किसकी लेयर होती है दोस्तों? ये होती है फॉस्फोलिपिड की जो डबल लेयर होती है। तो मैं यहां लिखना चाहूं ये, अरे भाई क्या चला रहा हूं, क्या चल रहा है, फॉस्फोलिपिड की द्विस्तर वाली लेयर, द्विस्तर बोले तो डबल लेयर, फॉस्फोलिपिड की जो डबल लेयर है वो ये आप लोगों के सामने है, ठीक है। अब इसकी, इस स्ट्रक्चर की थोड़ी डिटेल एनालिसिस कर लें कि फॉस्फोलिपिड कैसे होते हैं। तो वो कैसे होते हैं बेटा? एम्फीपैथिक होते हैं। देखो फॉस्फोलिपिड की अगर मैं बात करना चाहूं, मैंने एक हेडिंग डाली फॉस्फो फॉस्फोलिपिड। अब समझने की कोशिश करना आप लोग, फॉस्फोलिपिड की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, फॉस्फोलिपिड की बात कर रहे हैं, वो कैसे होते हैं? एम्फीपैथिक होते हैं, ठीक है। ये वो वाला सिम्टम आ गया जो दोनों तरफ की, एक तरफ तो क्या है वाला भाग होता है, एक तरफ तो शीर्ष वाला और एक तरफ पूंछ वाला, ठीक है। जो शीर्ष वाला जो भाग होगा ना दोस्तों, वो क्या होता है? वाटर लविंग, ठीक है, और बोले तो हाइड्रोफिलिक। अरे जनाब जरा सुन लीजिएगा, ये क्या होता है? हाइड्रोफिलिक, ये हाइड्रोफोबिक। देखो हाइड्रो का मतलब क्या होता है? जल, और फोबिक का मतलब डर। जिसको जल से डर लगे वो पूंछ वाला हिस्सा, जिसको जल से प्यार हो वो सिर वाला हिस्सा। तो ये हाइड्रोफिलिक होते हैं, वाटर लविंग होते हैं। तो क्वेश्चन यही बनता है कि जो सैंडविच मॉडल दिया था नागेली जी ने, उन्होंने कौन सा हिस्सा ये बताया था कि जो सेल मेम्ब्रेन का जो हिस्सा होता है वो पूंछ वाला हिस्सा या फिर सिर वाला हिस्सा, कौन सा वाटर लविंग होता है। तो हम लोग क्या बता के आएंगे दोस्तों, जो वाटर लविंग होता है वो हाइड्रोफिलिक वाला होता है और हाइड्रोफोबिक वाला पूंछ वाला हिस्सा होता है। ठीक है, प्रोटीन से हाइड्रोजन, ये जो प्रोटीन होते हैं वो शीर्ष वाला हिस्सा होता है जो प्रोटीन से हाइड्रोजन या आयनिक बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं। अगर मैं बात करना चाहूं तो ये कैसे जुड़े होते हैं, तो मैं लिख देना चाहता हूं प्रोटीन से कौन से बॉन्ड के द्वारा, प्रोटीन से हाइड्रोजन या आयनिक बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए। दोस्तों जो प्रोटीन से ये कनेक्ट होते हैं या तो हाइड्रोजन या आयनिक बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं। बट अगर हम बात कर रहे हैं टेल की, तो टेल किसके द्वारा जो प्रोटीन से जुड़े होते हैं, जो हाइड्रोफोबिक होते हैं, यह प्रोटीन से वंडरवाल बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए। दोस्तों मैंने कहा जो एम्फीपैथिक है, फॉस्फोलिपिड की अगर हम लोगों ने बात करी है, ठीक है, फॉस्फोलिपिड की हमने बात करी है, वो एम्फीपैथिक होते हैं जिसमें एक तरफ शीर्ष वाला हिस्सा, एक तरफ पूंछ वाला हिस्सा। तो कुछ इस तरीके से सैंडविच या ट्राइलैमिलर मॉडल आपका आता है, जिसको डेवसन और डैन, डैनियल ने दिया था, डैनियली ने दिया था। अगर आप लोगों से और भी क्वेश्चन पूछे तो देने वाला जगह है कहीं, यहाँ नहीं है। तो ये जो दिया था ये किसने दिया था? डेवसन एंड ने। बट डेवसन और डैनियली ने ये जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल था वो दिया था दोस्तों। तो क्वेश्चन पूछता आपसे एग्जामिनर कि किसने फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था, तो हम लोग बताएंगे प्यारे बच्चों डेवसन एंड डैनियली ने ये फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था। ये चीज आप लोगों ने अच्छे तरीके से भली बात इसको पढ़ा। अब इसके बाद हम थोड़ा और आगे विस्तृत जानकारी बात करते हैं। अब ये तो छोटा सा मॉडल था, ये छोटा सा मॉडल था। अब जो मैं बात करने वाला हूं वो बात करने वाला तो यूनिट मेम्ब्रेन कंसेप्ट, इकाई कला प्रतिलूप की बहुत छोटा सा कंसेप्ट है।
देखो जो यूनिट मेम्ब्रेन कंसेप्ट था, इकाई कला प्रतिरूप, दोस्तों इसको समझने की कोशिश करना, ये जो मॉडल है इसको बड़े अच्छे से समझने की कोशिश करना। दे, देखो जैसे सेल के बारे में बताने वाले, जैसे सेल का नाम आ रहा, जैसे आगे जो आएंगे वैसे आपके जिसके बारे में राइबोसोम से रिलेटेड देने वाले रॉबर्टसन जो थे, उसी से रिलेटेड अगर मैं बताऊं तो इन्हों की जो खोज था वो खोज करता कौन था, रॉबर्टसन। रॉबर्टसन ने इसको क्या करा, खोज करा। तो फिर ये सिस्टम क्या था, इसका कहना ये था दोस्तों, इसका कहना ये था कि समस्त, एक सेकंड भाई ये तार अटका देते हैं, जितनी भी कोशिका के अंग होते हैं उनकी झिल्लियां स्ट्रक्चरली व फंक्शनली समान होती है, ठीक है। इनका ये, इस मॉडल का ये कहना था, समस्त कोशिके, जितनी भी कोशिका झिल्ली होती है, जितनी भी सेल मेम्ब्रेन होती है, उन वो फंक्शनली भी और स्ट्रक्चरली भी, भाई कार्य भाई, और उसके अलावा जो आपके फंक्शन करने के लिए और जो स्ट्रक्चरली दोनों क्या होती है, समान होती है। According to unit membrane concept, इसके अनुसार सेल मेम्ब्रेन फंक्शनल, फंक्शन लिख देता हूं, फंक्शनली एंड स्ट्रक्चरली, स्ट्रक्चर के रूप में या स्ट्रक्चरली आप लिख लेना के रूप में समान होती है। ऐसा इन भाई साहब ने बताया था। किसने, रॉबर्टसन ने कहा कि जनाब कुछ ऐसा कंसेप्ट होता है कि जो इसके सेल मेम्ब्रेन फंक्शनली व स्ट्रक्चरल रूप से समान होती है। लेकिन इन्होंने एक और चीज कह दी, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, अभी तक हमने पढ़ा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी वो कैसी थी, फॉस्फोलिपिड की डबल लेयर थी, लेकिन इन्होंने कहा फास्ट जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो त्रिस्तरीय होती है, ठीक है। कैसी होती है, त्रिस्तरीय होती है, ये चीज भी इन्होंने बोल दी थी, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, प्लाज्मा मेम्ब्रेन तीन स्तर ट्रिपल लेयर होती है, ठीक है। तो इन्होंने ये कहा कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो ट्रिपल लेयर होती है, ठीक है, होती है, इतना आप लोग लिख लेना। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ट्रिपल लेयर होती है, तीन स्तरीय होती है। इसके अनुसार cell membrane functionally and structurally रूप में समान होती है। ये चीज यूनिट मेम्ब्रेन कंसेप्ट के द्वारा बात की गई, इकाई कला प्रतिलूप के द्वारा। ये मॉडल हमने पढ़ा, पहला मॉडल हमने पढ़ा। अब आता है हमारा जो आता है जिसका नाम क्या, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, तरल mosaic model, most accepted model, जिसको सिंगर व निकलसन ने दिया था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। तो उसकी थोड़ा डिटेल एनालिसिस करते हैं। अब जाके ये माना साइंटिस्टों ने कि हाँ ये ठीक था, इसकी बात ठीक थी, ज्यादा इसकी नहीं देखी, ये इस वाली बात भी ठीक थी, ये भी अपनी कहानी सैंडविच वाला भी अपने बता रहा था कि सैंडविच नाम दे दिया कि तुम्हें पता है यहाँ पर अगर बर्गर मॉडल निकालते तो बर्गर की तरफ, तो उनको उन्होंने कहा कि जो लिपिड्स होते हैं, लिपिड्स की लेयर बताई इन्होंने, प्रोटीन की लेयर बताई इन्होंने। अब बात जो आती है लास्ट में मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल, जिसका नाम क्या है, अगर हम लिखें तो इसको बाबू नीचे कर देते हैं और इसका नाम लिख देते हैं, the name of this model is fluid mosaic model. तो हम हेडिंग डालते हैं। तो हमारा third and most accepted model mosaic model, तरल मोज़ेक मॉडल की अगर हम बात करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो अब बात इसकी ही हो। इसकी अगर हमें लाइन याद रखनी है तो मैं एक लाइन लिखना चाहता हूं, उस लाइन से आप बहुत कुछ समझ जाएंगे। मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल, भाई सबसे ज्यादा एक्सेप्टेड अगर मॉडल माना जाता है तो दोस्तों कौन सा माना जाता है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल माना जाता है, ठीक है। इसको देने के लिए दो वैज्ञानिक है, एक तो सिंगर आया था, सिंगर तो आप गाने वाला सिंगर याद रख सकते हो, एक निकलसन था, दो याद रखने हैं। इसको देने वाले दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम था सिंगर और दूसरे का नाम था निकलसन। इन दोनों ने ये क्या किया, खोज किया, दिया, जो भी किया कर दिया इन्होंने, सिंगर व निकलसन ने। अब यहां पर कुछ इस तरीके से इसने कहा कि प्रोटीन की लेयर होती है। ये देखो, एक तरफ तो टर्मिनल प्रोटीन होता है जो इंटरनल प्रोटीन के नाम से जाना जाता है, एक होता है सरकमफ्रेंस प्रोटीन जो परिधि की ओर मिलता है, ठीक है। जैसे सरकमफ्रेंस प्रोटीन कैसे मिलेगा, कुछ इस तरीके से सरकमफ्रेंस प्रोटीन मिलेगा, जैसे यहाँ पर मिल गया, यहाँ पर मिल गया। इस प्रोटीन को बेटा हम किस नाम से जानते हैं, इसको हम किस नाम से जानते हैं, परिधि प्रोटीन, परिधीय प्रोटीन बोल दे, परिधि प्रोटीन, ठीक है। ये सरकमफ्रेंस का मतलब समझ गए यार, परिधि लिख सकते हो तुम हिंदी मीडियम वाले। और ये जो है ना, ये ये जो ये कौन सा प्रोटीन है, ये जो इस साइड वाला है ये इंटरनल प्रोटीन है, जिसको हम टनल प्रोटीन के नाम से जानते हैं। ये कौन सा है दोस्तों, ये है इंटरनल प्रोटीन, ठीक है। तो ये है आपका इंटरनल प्रोटीन। सत्तर परसेंटेज जो आपका सरकमफ्रेंस प्रोटीन होता है वो स्पेक्ट्रम से मिलकर बना होता है। परिधीय प्रोटीन होता है वो किससे मिलकर बना होता है, स्पेक्ट्रम। लेकिन अगर यहाँ पर बात करें ये किससे मिलकर बना होता है, स्पेक्ट्रम की तरह। और अगर हम लोग बात कर रहे हैं इसकी, ये परिधि की बात हो गई ना, आपके सरकमफ्रेंस की बात कर ली, हाँ। अब टनल प्रोटीन की या इंटरनल प्रोटीन की बात इधर कर लेते हैं। ये जो होता है ना, ये किस चीज से मिल, ये कौन से से, ये प्रीमिएज के टाइप से। अभी इनको डिटेल पढ़ने वाला हूँ मैं, एक एक चीज अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो इंटरनल प्रोटीन जो आपका सत्तर परसेंटेज इंटरनल प्रोटीन ही होता है आपका, मैक्सिमम सत्तर परसेंटेज आप मान के चलो कि सत्तर परसेंटेज आपका ये ही प्रोटीन मिलेगा, ठीक है। इतना आई थिंक क्लियरली शो हो रहा होगा, दिख भी रहा होगा आपको। अब उसके बाद हम कुछ थ्योरी पढ़ने की कोशिश करते हैं सैंड, सैंडविच के बाद फ्लूइड मोज़ेक मॉडल की, ठीक है। तो अभी कितना टाइम हुआ, टाइम तो अब बात करते हैं इसकी थ्योरी की। तो दोस्तों अब इसकी थ्योरी के ऊपर हम लोग आते हैं। देखो मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल माना गया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को प्लाज्मा। देखो एक बार दोबारा देख लो भाई, इसको जल्दी से लिख लो, बना लो, कुछ बच्चे नोट्स भी बना रहे होंगे, ठीक है। तो इनका कहना था कि भाई इसका जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का कहना था दोस्तों कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है ना, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो क्या होती है, एक सेमी फ्लूइड है। मतलब उन्होंने कहा एक अर्ध तलीय, अर्ध तरल है, अर्ध तरल बोले तो सेमी फ्लूइड है, और उसमें जो फॉस्फोलिपिड व इंटरनल प्रोटीन मोज़ेक के रूप में पाए जाते हैं। अरे भाई इसको ऐसे समझो, गुलाब जामुन जानो ना थे, हलवाई बनावे गुलाब जामुन बनावे, रसगुल्ला बनावे। अब रसगुल्ला बनाता है, गुलाब जामुन बनाता है, वो किसमें बनाता है, कढ़ाई में। अब ये देखो तुम लोग बड़े महान भाई हो, महानुभाव थे, ठीक है। ये क्या थी भाई, कढ़ाई थी। इस कढ़ाई के अंदर क्या डाल दी तुम लोगों ने, चाशनी।
ये चाशनी, अब इसको चाहिए तुम रसगुल्ला मॉडल बोल दो या गुलाब जामुन मॉडल बोल दो, बोल दो, समझने की कोशिश करना कि उसकी तरह काम करता है। कढ़ाई एक मेम्ब्रेन की तरह काम करती है और इसके अंदर जो लिक्विड होता है, इसके अंदर जो लिक्विड होता है वो क्या चीज होती है दोस्तों आपके, इसके अंदर जो लिक्विड होता है वो आपका लिक्विड पदार्थ होता है। और यहाँ पर जो ये डॉट डॉट, इसके अंदर जो रसगुल्ले आपने डाल दिए वो प्रोटीन की रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसी की तरीके से, इसी तरीके से इन्होंने एक सेमी फ्लूइड के रूप में, ये फ्लूइड तो वो मिल गया आपका, और उसके बाद जो रसगुल्ले डालने हैं आपने वो प्रोटीन है। तो इसको समझने की कोशिश करोगे जनाब जरा, ये मॉडल कहना क्या चाह रहा था। ये मॉडल ने ये कहा साहब कि ये जो सिंगर व निकलसन ने दिया, इन्होंने कहा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक सेमी फ्लूइड है, ठीक है, वो फॉस्फोलिपिड प्रोटीन मोजेक के रूप में पाए जाते। इन्होंने कहा प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन एक सेमी फ्लूइड है, बोले तो अर्ध तरल तथा, इन्होंने कहा कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है एक सेमी फ्लूइड है तथा जो फॉस्फोलिपिड व इंटरनल प्रोटीन तथा फॉस्फोलिपिड व इंटरनल प्रोटीन इंटरनल प्रोटीन मोजेक के रूप में पाए जाते हैं, प्रतिरूप होते हैं। ये लाइन इसकी है। अब अगली लाइन क्या है इसके अकॉर्डिंग, जो फॉस्फोलिपिड और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या काम करते हैं, तरलता देने का काम करते हैं। भाई जो लिक्विडिटी देने फॉस्फोलिपिड काम करते हैं वो प्रोटीन, अरे भाई जो बनाया था कढ़ाई के अंदर वहां फॉस्फोलिपिड क्या काम कर रहे थे भाई, फॉस्फोलिपिड आ गए, lipid is a type of fat, वसा का ही रूप है। वसा क्या देती है आपको, लिक्विडिटी देती है, लिक्विड के रूप में मिलती है जनरली वसा। तो फॉस्फोलिपिड प्लाज्मा मेम्ब्रेन को तरलता देने में हेल्प करते हैं। क्या देने में हेल्प करते हैं दोस्तों, तरलता देने में हेल्प करते हैं। तो मैं एक लाइन लिख सकता हूं, अलग कलर से लिख देते हैं ताकि तुम्हें थोड़ा सा ये लाइन का डिफरेंस क्रिएट हो। फॉस्फोलिपिड प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, इस सेशन को शेयर करो फटाफट, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को तरलता देते हैं। तो दोस्तों फॉस्फोलिपिड होते हैं वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या देते हैं, तरलता देने का काम करते हैं, ठीक है। और प्रोटीन किसके रूप में पाए जाते हैं, तथा प्रोटीन मोज़ेक के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है साहब। ये होने के पश्चात हम थोड़ा सा अगली लाइन पे आते हैं। अगली लाइन क्या है इसी मॉडल की, कि जो फॉस्फोलिपिड के समुद्र में प्रोटीन की बर्फीली द्वीप पाई जाती है। भाई जो फॉस्फोलिपिड के जो समुद्र में प्रोटीन, अरे भाई समझो कैसे समझाऊं, ये कढ़ाई है, इसके अंदर आपने चाशनी डाली, पहले उस लाइन को लिखता हूँ, चाशनी डालूंगा बाद में, डालने का काम चाशनी वाला बाद में करेंगे। मैंने ये हल्का सा चाशनी सा डाला है, दिख रहा है क्या ये? ये तो दिख ही नहीं रहा, ठीक है कोई नहीं, अभी दिखाएंगे। पहले मैं एक लाइन लिख देता हूँ, इस लाइन को समझने की कोशिश करेंगे सारे महान इंसान। मैं ये लिख रहा हूँ बेटा कि जो फॉस्फोलिपिड के समुद्र में, फॉस्फोलिपिड के समुद्र में प्रोटीन के, जो प्रोटीन होता है उसके बर्फीले द्वीप, ठीक है, icebergs in sea of phospholipid, protein icebergs in sea of phospholipid, बर्फीले द्वीप होते हैं। अरे भाई एक ही लाइन, आइसबर्ग्स बर्फीले द्वीप जो आप जान गए ना, icebergs in sea of phospholipids. भाई देखो कुछ नहीं कहा इसने, एक लाइन लिखी यहाँ, फॉस्फोलिपिड के समुंदर में। अब समुंदर में क्या होता है, पानी, उस पानी के अंदर अपन ने प्रोटीन के द्वीप बना दिए, तो वो द्वीप किसके हैं, प्रोटीन के। ऐसे ही हमारी सेल मेम्ब्रेन के अंदर देखो कुछ इस तरीके से ही आपने क्या डाला था, ये था फॉस्फोलिपिड, ये लिक्विड मटेरियल था, इसके अंदर अब क्या मिल गए, ये कुछ इस तरीके से द्वीप मिल गए। किसके द्वीप हैं बेटा, ये द्वीप हैं किसके, ये आइसबर्ग किसके हैं, ये हैं प्रोटीन के। ये कहना चाह रहा था वो महान इंसान, और कहा कुछ नहीं, बस जैसे अपनी मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन है, ये लिविंग है, लिविंग मटेरियल होता है, ठीक है, तो उसके अंदर जो फॉस्फोलिपिड होता है उस फॉस्फोलिपिड के अंदर प्रोटीन मिलते हैं, और वो द्वीप के रूप में, मतलब द्वीप बता दिया, एक लाइन बता दी, तो उससे समझने की कोशिश की होगी आप लोगों ने। जैसे अगर आप लोगों से पूछे कि प्रोटीन, ये जो प्रोटीन होते हैं, इस प्रोटीन को कितने भागों में हमने पढ़ने की कोशिश की है, प्रोटीन हमने अभी तक देखा कि प्रोटीन एक तो होता है आपका इंटर, इंटीग्रल या इंट्रेंसिक प्रोटीन, आंतरिक प्रोटीन, और एक होता है एक्सट्रिंसिक प्रोटीन।
इंटीग्रल या इंट्रेंसिक और एक होता है एक्सटेंसिक प्रोटीन, एक आंतरिक प्रोटीन और एक होता है बाहरी प्रोटीन। अब इनकी विशेषता क्या है दोस्तों समझना, जो इंटरिंग, इंटीग्रल प्रोटीन होता है वो मैक्सिमम सेवेंटी परसेंटेज के लगभग ये आपका मिलता है, ठीक है, सत्तर परसेंटेज ये मिलता है आपका, ठीक है। तो भीतर की ओर स्थित होता है, इन्हें आसानी से अलग नहीं कर सकते हम लोग, ठीक है। ये क्या होता है, भीतर की ओर स्थित होता है, इन्हें आसानी से अलग नहीं किया जा सकता। दोस्तों समझने की कोशिश करना, जो इंटीग्रल या इंट्रेंसिक जो प्रोटीन होते हैं वो अंदर की ओर स्थित होते हैं। देखो ये रहे अंदर की ओर स्थित, ये रहे ना, ये कहाँ गए ये, ये देखो ये इंटीग्रल प्रोटीन जिसको हम टनल प्रोटीन के नाम से जानते हैं, ये कुछ इस तरीके से ये अंदर की ओर स्थित होते हैं, इसको हम आसानी से अलग नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम लोग आसानी से, लेकिन जो परिधीय प्रोटीन होते हैं, जो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन होते हैं, सरकमफ्रेंस प्रोटीन होते हैं, बात एक ही है, ये बाहर की ओर स्थित होते हैं, इनको हम आसानी से अलग कर सकते हैं। चलो आगे, चलो आगे, तो यहाँ लिख सकता हूं इन्हें आसानी से अलग किया जा सकता है। दोस्तों इनको क्या है, एक्सटेंसिंग जो प्रोटीन होते हैं भाई, ये परिधीय प्रोटीन, इसको आसानी से आप लोग अलग कर सकते हो। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाए फ्लिप फ्लॉप की गति, फ्लिप फ्लॉप की गति समझ पा रहे हो, ये ऊपर से नीचे आ जाए, ऊपर से नीचे ऐसे फ्लिप फ्लॉप की गति एक बार जहां फिक्स हो गई वहां पर हो गए। तो क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, can flip flop motion is possible in plasma membrane, क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर फ्लिप फ्लॉप की गति पॉसिबल होती है? तो हमें बताना ना जी नहीं होती। तो हम नोट डाल देते हैं आगे, नॉट फ्लिप फ्लॉप की गति प्लाज्मा मेम्ब्रेन में नहीं हो सकती। क्रॉस का मतलब पॉसिबल ही नहीं है दोस्तों, नॉट पॉसिबल। अब बात करेंगे chemical composition in plasma membrane. Chemical composition in plasma membrane, भाई जो आपका रासायनिक संगठन क्या होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, उसकी बात करते हैं, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। हो गया भाई। भाई केमिकल कंपोजिशन की बात कर लेते हैं। रासायनिक संगठन, प्रोटीन कितना होता है, फॉस्फोलिपिड कितना होता है, कार्बोहाइड्रेट कितना होता है। तो मैं एक हेडिंग डाल दूं, फिर हो गया होगा। तो chemical composition in plasma membrane. भाई केमिकल कंपोजिशन की अगर हम बात करना चाहें दोस्तों, केमिकल कंपोजिशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो केमिकल कंपोजिशन जो होता है किसके अंदर मेरे प्यारे बच्चों, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर। तो रासायनिक संगठन की बात करूं तो जैसे एक तरफ तो हमने लिखा क्या, प्रोटीन, प्रोटीन कितना होगा, फॉस्फोलिपिड और देन आफ्टर इट कार्बोहाइड्रेट। तो आपको पता है कि सबसे ज्यादा जो मटेरियल मिलेगा मैक्सिमम वो प्रोटीन मिलेगा। क्या मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा। नहीं पता तो मैंने बता दिया। प्रोटीन कितना मिलता है दोस्तों, प्रोटीन जो मिलता है वो इसके अंदर सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंटेज तो क्या होता है, प्रोटीन होता है। Then remaining thirty to forty percentage के अराउंड वो फॉस्फोलिपिड होगा। But in case of carbohydrate, तो कार्बोहाइड्रेट का भाई आपका एक से लेकर डेढ़ परसेंटेज तक क्या होता है कार्बोहाइड्रेट, एक से लेकर डेढ़ का ना हमारा दोस्तों, एक से लेकर पांच परसेंटेज तक, पूरा अच्छे से कर दो भाई, एक से लेकर पांच परसेंटेज तक। लेकिन सेल टू सेल रिकॉग्नाइजेशन होता है, ये हेल्प करता है सेल टू सेल रिकॉग्नाइजेशन में कार्बोहाइड्रेट, कोशिका से कोशिका को पहचानने का काम यही करता है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट में एक प्रॉपर्टी पाई जाती है cell to cell recognition, help in Cell to cell recognition. भाई कोशिका से कोशिका का रिकॉग्नाइजेशन आप समझ रहे हो, कोशिका से कोशिका का, कोशिका से कोशिका को पहचानना। अब कोशिका से कोशिका मैंने कहा दोस्तों, ये जो कार्बोहाइड्रेटिन कैसे लिख दिया तुम लोग भी है ना, बताते नहीं हो मैंने ये क्या लिख दिया, ये बता दिया करो। कार्बोहाइड्रेट्स है, तुमको प्रोटीन दिमाग में चल रहा होगा, कार्बोहाइड्रेटिन लिख दिया होगा, कोई दिक्कत नहीं। मतलब जैसे इसके अंदर सेल टू सेल कोशिका को सेल्फ भी खुद की भी पहचान सकता है, मैं लिख सकता हूँ कि ये सेल्फ को भी पहचान सकता है और इसके अलावा नॉन सेल्फ दूसरी कोशिका को पहचानने का काम भी करता है। लेकिन क्या कोई मुझे बता सकता है कि कौन ऐसे होते हैं जो इसके अंदर एक्चुअली में दूसरी सेल्स को या खुद की सेल्स को पहचानने का काम करता है? तो वो ग्लाइकोप्रोटीन भी हो सकता है, ग्लाइकोलिपिड दोनों हो सकते हैं। तो दोस्तों याद क्या रखोगे, ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड्स, ठीक है। तो आर you understand what time से भाई आप समझ पा रहे हो मैं क्या बता रहा हूँ? भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन में केमिकल कंपोजिशन पड़ा है। अब फंक्शन ऑफ सेल मेम्ब्रेन, भाई क्या काम करती है कोशिका झिल्ली, what is the function of cell membrane, क्या काम होता है कोशिका झिल्ली का, तो हमें पता होना चाहिए फंक्शन ऑफ सेल मेम्ब्रेन। तो सेल मेम्ब्रेन के फंक्शन की अगर मैं बात करना चाहूँ दोस्तों, तो मैंने एक हेडिंग डाली है, function of cell membrane, bracket में लिखना है कोशिका झिल्ली के कार्य। The function of cell membrane is क्या होगा? तो जनाब समझने की कोशिश करना, सबसे पहला फंक्शन ये होता है, ये चयनात्मक पारगम्य होती है।
इसका मतलब क्या हुआ, सेलेक्टिव परमिएबल। ये लाइन आई थिंक जब मैंने सेल मेम्ब्रेन स्टार्ट करी थी तब भी बताई थी। दूसरा, सेल मेम्ब्रेन के अंदर सेल टू सेल रिकॉग्नाइजेशन का सिस्टम पाया जाता है। कौन करता है? कार्बोहाइड्रेट, कुछ देर पहले ही बताया था। तो अब आई थिंक आपको ये पॉइंट समझने में आसानी होगी। इसके अंदर दूसरा मैंने क्या बताया था, सेल टू सेल रिकॉग्नाइजेशन, कोशिका से कोशिका की पहचान करने का गुण का पाया जाता है। तीसरा, ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं तो ट्रांसपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो ट्रांसपोर्ट दोनों तरह का होता है। इसके अंदर ट्रांसपोर्ट, जिसको हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, परिवहन। हम्म, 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 हम्म। जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। कल आपको आपकी मंजिल मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती। उसके लिए बस निरंतर प्रयास करते रहें, मेहनत करते रहें। और ज़िंदगी में बस एक चीज़ है, कभी भी जिस चीज़ को आपने, जिस टारगेट को एक बार बना लिया है तो उस टारगेट के ऊपर ही ध्यान रखें। बार-बार अपने टारगेट से ना भटकें। बार-बार अनेक प्रकार के आप टारगेट रखोगे तो कभी ज़िंदगी में सक्सेस नहीं हो पाओगे। तो यही अगर मैं बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन इसके अंदर ट्रांसपोर्ट बहुत टाइप से पाया जा रहा है। देखो ये ट्रांसपोर्ट की अगर मैं बात करना चाहूँ तो इसके अंदर देखो एक जो ट्रांसपोर्ट मिलेगा वो एक्टिव भी मिलेगा। एक्टिव बोले तो सक्रिय, एक्टिव का मतलब जो होता है जिसके अंदर एनर्जी का यूज आए, और एक होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट जिसको हम क्या बोलते हैं, निष्क्रिय। निष्क्रिय की बात कर रहा हूं दोस्तों। तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट की अगर हम लोग बात करना चाहें ना, तो ये जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है इसमें एनर्जी का यूज होता है, बट यहां एनर्जी नहीं चाहिए। अब हमने लिखा यहां हमें एनर्जी का यूज होता है, वहां एनर्जी का यूज नहीं होता। इसके अंदर क्या होगा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में लोअर से हायर कंसंट्रेशन की ओर, यहां क्या होता है लोअर से हायर, और यहां मैं लिख सकता हूं हायर टू लोअर कंसंट्रेशन। एक तरफ हायर से लोअर, एक तरफ लोअर से हायर कंसंट्रेशन, ठीक है। ये लो ना भाई, आराम से देखो, यहाँ क्या लिखा हायर से लोअर, और यहाँ मैं लिख देता हूं इसमें किस तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है, लोअर से हायर कंसंट्रेशन। मैंने कहा दोस्तों एनर्जी का यूज आता है, यहाँ एनर्जी यूज नहीं आता। निष्क्रिय में अरे भाई एनर्जी यहाँ लिख दिए, यहाँ कोई एनर्जी का यूज नहीं आता। एक्टिव का मतलब ही क्या होता है, एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी। एक में हम लोग क्या कर रहे हैं भाई, जब हम हायर से लोअर की तरफ जा रहे हैं, उच्च से निम्न श्रेणी की ओर जा रहे हैं, higher concentration to lower concentration, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जाते हैं तो हमें ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है। बट अगर बात कर रहे हैं एक्टिव की, तो अगर हम लोअर से हायर, भाई आप जमीन से अगर आप पहाड़ के ऊपर चढ़ते हो तो हमें एनर्जी चाहिए, लेकिन उतरते समय अगर आप में एनर्जी भी नहीं होगी तो गुड़ते पड़ते नीचे आ ही जाओगे तुम लोग। तो वही चीज मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें ट्रांसपोर्ट का सिस्टम दोनों तरीके से पाया जाता है, एक्टिव भी और पैसिव भी। एक्टिव होगा तो कैसा होगा, पैसिव होगा तो कैसा होगा। और एक और इसके अंदर दो पॉइंट और होते हैं छोटे छोटे, इसको तो मैं थोड़ा सा ऊपर करूंगा। इसके अंदर अगर हम बात करना चाहें एक्सोसाइटोसिस और एंडोसाइटोसिस। एक्सोसाइटोसिस जैसे इसके अंदर हम बात करें, जैसे एक होता है एक्सोसाइटोसिस एंड एक होता है एंडोसाइटोसिस। एक्सो का मतलब क्या होता है, बाहर, और साइटोसिस मतलब किससे, सेल से बाहर निकालना, किस चीज को, कोशिका से जो हार्मफुल मान लो जो भी पदार्थ होते हैं उनको बाहर निकालना एक्सोसाइटोसिस होता है। और एक होता है पदार्थ को कोशिका के भीतर लाना, किस तरीके से, वो एंडोसाइटोसिस होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब एक्सो का मतलब क्या हुआ, पदार्थों को कोशिका से बाहर लाना। And what is the function of endocytosis, इसका मतलब क्या होगा, पदार्थों को कोशिका के भीतर लाना। मटेरियल जो होते हैं वो सेल्स के अंदर किस तरीके से आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमें लाने के लिए, बाहर निकालने के लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अंदर लाने के लिए जो लिक्विड पदार्थ होते हैं उनके लिए दो स्टेप होते हैं, एक होता है पिनोसाइटोसिस और एक होता है फैगोसाइटोसिस। देखो अब एक होता है पिनोसाइटोसिस और एक होता है फैगोसाइटोसिस। दो स्टेप के अंदर पदार्थों को हम बाहर और भीतर कर सकते हैं। पिनोसाइटोसिस, साइटोसिस और एक तरफ है फैगोसाइटोसिस। भाई एक तो आपको लिक्विड मटेरियल अंदर लेके आना हो और एक आपको सॉलिड मटेरियल अंदर लेके आना हो। अगर आपको दोस्तों लिक्विड मटेरियल अंदर लेके आना हो, सब आपको ये किसके लिए लागू होता है, ये होता है आपका लिक्विड मटेरियल के लिए, बोले तो तरल पदार्थ के लिए, और ये वाला होगा ये सॉलिड के लिए। एक तो आप सेल ड्रिंकिंग, सेल के अंदर जैसे धीरे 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 पानी एंटर कर रहा है, और एक सेल को ईटिंग, दो तरीके से मेथड से आ सकता है। इसके अंदर आ सकता है सेल ड्रिंकिंग के द्वारा, यहां सेल ईटिंग के द्वारा। ये हमारा सेल मेम्ब्रेन का सिस्टम था। तो सेल मेम्ब्रेन में हमने ज्यादा कुछ नहीं जाना, तीन मॉडल थे, फिर उसके बाद सेल की जो हम केमिकल कंपोजिशन जाने, और फिर लास्ट फाइनली जो था वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन वगैरह के बाद ट्रांसपोर्ट का सिस्टम किस तरीके से होता है, परिवहन का किस तरीके से होता है, सेल मेम्ब्रेन काम क्या करती है, इसको सबसे पहले देने वाले कौन थे। तो ये इस तरीके से हमने कुछ पॉइंट्स क्लियर किए। तो इनके हैंड रिटन नोट्स भी हम एप्लीकेशन के अंदर प्रोवाइड करवाएंगे। Gs Planet के ऐप Download कर लो, फिर भी जिसने अभी तक कोर्स नहीं लिया वो ले लीजिएगा, इस नंबर पे संपर्क करने की कोशिश करो। कोई भी डाउट हो तो इस पे संपर्क करो, कॉल करो, आपके डाउट का सॉल्यूशन होगा। जय हिंद, tata, bye bye, love you to all dear students. फिर भी कोई डाउट हो ना कमेंट करना, इस सेशन को शेयर मारना भाई, अपने हर एक दोस्त तक पहुंचाने की कोशिश करना। धन्यवाद।